हेलो प्रेंट्स जैजिनित नीटा कुपिंग क्लास में आपका स्वागत है आज हम आपको पीनेट बटर की थ्री वेरिंट्स बताएंगे पहला है प्रेंची पीनेट बटर सेकिन है पीनेट अलमंट बटर और जो हम आपको बताएंगे वह है चौकलेट पीनेट बटर तो चलिए शुरू करते हैं तो इसके लिए हमें चाहिए टू एन हाफ कप पीनेट्स हाफ कप ऐलमंट्स वन फोर्थ कप कोको पाउडर हाफ कप पाउट शुगर साल्ट और एस्पर नीट पीनट ओई फिनट बट बनाने के लिए हमें मुफली को सबसे ब्ले रोस्ट करना है हमने इसके लिए बिनाच्छा उडी मुफली को दालकर हम मीडियम फ्लेम पर इसको रोस्ट करेंगे जब मुफली का कलर चैंज हो जाए है या में थोड़ी खुश्बो आने लग जाए सिखने की तो आप बंद कर दें आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव में भी सेख सकते हैं हमारी पीनट्स रोस्ट हो चुकी है अब इनको हमें थोड़ा खंडा करने के लिए रखना है जब तक हमारी पीनट्स थंडी हो रहे है तब त 10 मिनिट तक रोस्ट करना है जब इसमें सिखने की खुश्बू आने लग जाए तो गैस बंद कर दें हमारे ऐलमंट्स सिख चुके हैं इनको भी हमें ठंडा करने के लिए रखना है सबसे पहले हम क्रण्ची पीनट बेटर बना रहे हैं उसके लिए हम पीनट्स को मिक्सर मे करें डाल कर पीसेंगे हम क करनची पीनट को निकाल के रख लेंगे पिर बाद में इसको बटर में मिला देंगे जिससे कि हमाया जो पीनट बटर बनेगा वह क्रंची बनेगा बाकी की पीनट्स को हम और ग्राइंड करेंगे जब तक कि इसका शाइनी पेस्ट नहीं बन जाता पहले पीनट्स का पाउडर बनेगा इसको हम थोड़ा हिला देंगे फिर इसे हम और पीसेंगे अब ये ठिक होने लगया है आप इसको साइट से हटाते रहें और फिर इसको बार-बार चलाते रहें देखिए हमारा ये बेटर काफी सॉप्ट हो गया है अब इसको साइट से थोड़ा नीचे कर दें और थोड़ा सा इसको और चला लें देखिए हमारा पीनेट बेटर बन गया है ये बहुत स्मूथ बना है और इसमें शैनिंग भी बहुत आ गई है पीनेट बीटर बनाते सेमें अगर आपको लगए कि वो ठोड़ा ड्राय है और इसमें शैनिंग कम है तो आप उसमें 1 टेबल स्पून पीनेट ऑल सकते हैं हमारा पीनेट बेटर सॉप्ट है और उसमें शैनिंग भी है तो हम उसमें आउयल नहीं डाल रहे हैं ऑ फिर इस Mixing को एक राउंड और चला देए हमारा miners क्रण्ची पीनट बिटर बनके तयार हो किया है हम second variant almond peanut butter बनाने जा रे हैं उसके लिए हम roasted almonds और roasted peanuts मिकसर में डालेंगे और फिर प्रॉसिजर भी सहिं रहेगा जो हमने कंची पीनट बेटर में बताया था, पहले ये पाउडर फॉम में आएगा, उसके बाद में इसका क्रीमी और शैनिंग पेस्ट बनेगा हमारा एलमन्ट पीनट बेटर आलमोस बनके त्यार हो गया है, लेकिन थोड़ा गाड़ा है, इसलिए इसको हमें थोड़ा और चलाना है, अब इसमें हम चुटकी भर नमक डाल रहे हैं देखिए हमारा एलमन्ट पीनट बेटर बनके तयार हो गया है, काफी स्मूध बना है और इसमें शैनिंग भी आ गई है, आप एक बात का ध्यान रखें, इसको बनाने में आपको टाइम लग सकता है, आपको पेशन्स रखना पड़ेगा, आप इसको बीच-बीच में मिक्स करते रहें और इसको पीसते रहें, अब हम थर्ड वेरियंट चॉकलेट पीनट बेटर बनाने जा रहे हैं, उसके लिए हमें एक कप रोस्टेट पीनट्स चाहिए, वन पोर्थ कप कोको पाउडर चाहिए, पर हाफ कफ पाउडर शुगर चाहिए, हमने पीनट बेटर बना गया था, हम इसमें उसका इस्तिमाल कर रहे हैं, साथ में कोको पाउडर और पाउडर शुगर डालेंगे, फिर हम मेक्सिको वापे से चलाएंगे, तो लीजिए हमारा चॉकलेट पीनट बेटर बनके विलकुल तयार हो गया है, अगर आप चाहिए, तो इसमें शुगर की जगए, ब्राउन शुगर या हनी का इस्तिमाल भी कर सकते हैं, तो लीजिए हमारे पीनट बेटर के तीनों गया अजिन बनके तयार हो गया है, आप इन्हें 30 दे तक फ्रिज में रखकर इस्तिमाल कर सकते हैं, आप इस रेसिपी को ट्राइ करें, और अपने एक्स्पिरेंस हमारे साथ जरूर शेयर करें, अगर आपको यह पसंद आए, तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, और अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटर्स के साथ शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबाकर हमारे चैनल स्वात का तड़का लगाते रहेंगे, स्टे सेफ, स्टे हल्दी, एंड कीप कुकिंग